हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम चार मज़ेदार और इंटरेस्टिंग paheliyan देखने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। सवाल है, वो कौन सा डर है जो औरत को खूबसूरत बना देता है? जवाब है पाउडर। दोस्तों, आज की यह paheli बहुत ज्यादा चैलेंजिंग है और 99% लोग इसे हल नहीं कर पाएंगे। यहाँ आपके सामने माचिस की तीलियों की मदद से 100 लिखा गया है और ऐसा कैसे होगा कि आप इनमें से सिर्फ दो स्टिक को मूव करें और ये एक कैट बन जाए। ध्यान रहे कि आप सिर्फ दो स्टिक को मूव कर सकते हैं। आपके पास 10 सेकंड का वक्त है और अगर आपको ज्यादा वक्त चाहिए तो आप वीडियो को रोक भी सकते हैं। चलें इसका आंसर देख लेते हैं। पहले हम इस मैच स्टिक को मूव करके यहाँ लगाएंगे तो ये टी बन जाएगा। फिर हम ये जीरो वाली मैच स्टिक को थोड़ा ऊपर कर देंगे तो ये ए बन जाएगा। इस तरह कैट बन जाएगा। लगता है आपको ऐसे समझ नहीं आएगी। आप अपने मोबाइल को जरा इस शेप में करें। दोस्तों, कोई भी paheli मुश्किल नहीं होती, बस आपको जरा दिमाग लगाने की जरूरत होती है। सवाल है, वो कौन सी चीज है जिसको जमीन पर मारो तो नहीं टूटती मगर पानी पर मारो तो टूट जाती है? जवाब है शैडो यानी साया। दोस्तों, इस पिक्चर में आपके सामने पांच डोर हैं। क्या आप इन पांचों डोर को ध्यान से देखकर बता सकते हैं कि इस चाबी से कौन सा डोर ओपन होगा? ए, बी, सी, डी या ई? ध्यान से देखें। और इसका आंसर है इससे डोर सी ओपन होगा क्योंकि डोर सी और चाबी की शेप सेम है। paheli है, वो क्या है जिसे हम खाते भी हैं मगर देख नहीं सकते? जवाब है कसम। सवाल है, वो क्या चीज है जिसका नाम लो तो वो गायब हो जाती है? जवाब है खामोशी। दोस्तों, इन दोनों पिक्चर्स को ध्यान से देखें। इन दोनों पिक्चर्स को आपस में मिलाने से एक चॉकलेट का नाम बनता है। क्या आप बता सकते हैं वो कौन सी चॉकलेट है? ध्यान से देखें और आंसर देखने से पहले अपना आंसर हमें कमेंट करें।
और इसका आंसर है, पहली पिक्चर में है डायरी और दूसरी पिक्चर में है मिल्क। अगर इन दोनों को मिलाएं तो बनता है डेयरी मिल्क। दोस्तों, अगर आपने इसका आंसर यही सोचा था तो वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। सवाल है, एक शख्स पैदा हुआ जापान में, पला बड़ा फ्रांस में, मरा तुर्की में, वो शख्स क्या कहलाएगा? जवाब है, वो शख्स महरूम कहलाएगा। दोस्तों, आज की ये paheli बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है। यहाँ दो बार्बर अपने कस्टमर्स के बाल काट रहे हैं। क्या आप इन दोनों बार्बर्स को ध्यान से देखकर बता सकते हैं कि इनमें से कौन सा बार्बर किलर है, ए या बी? ध्यान से देखें और आंसर देखने से पहले अपना आंसर में कमेंट करें। और इसका आंसर है, दोस्तों, मेरे नजरिए के मुताबिक बार्बर ए किलर है। अगर आप बार्बर ए को ध्यान से देखें तो उसके कस्टमर की नेक से खून बह रहा है, जबकि बार्बर बी के कस्टमर के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है। दोस्तों, ये मेरा नजरिया है, आप अपने नजरिए के मुताबिक हमें कमेंट करके बताएं। तो जी दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इस तरह की वीडियो अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।